नमस्कार दर्शकों, आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। नए साल की शुरुआत पौष की अमावस्या से हो रही है। इस समय पौष माह चल रहा है। ऐसे में पौष माह की अमावस्या पंद्रहवीं तिथि को होती है। पौष माह अमावस्या के दिन पवित्र नदी में स्नान करना, दान करना का आदि महत्व बताया गया है। इस दिन पितृदोष से मुक्ति प्राप्ति के लिए विशेष उपाय भी किए जाते हैं। पितृदोष के कारण परिवार की सुख समृद्धि और शांति में प्रभाव पड़ता है। इसीलिए आप इस दिन अपने पितरों की शांति के लिए कुछ उपाय भी कर सकते हैं। साल का पहला दिन है और इस दिन आप किसी भी पवित्र नदी में जरूर स्नान करें। अगर संभव ना हो पाए तो आप घर में ही नहाने के पानी में एक चुटकी हल्दी और गंगा जल जरूर मिला लें, उससे आप स्नान करें। अश्वमेध यज्ञ के बराबर आपको फल की प्राप्ति होगी, गंगा स्नान के बराबर फल मिलेगा। आप अपने वंश वृद्धि में समस्या आ रही है, इन सब से मुक्ति के लिए भी अमावस्या के दिन उत्तम माना गया है। पौष अमावस्या के दिन सर्वार्थ सिद्ध योग भी बन रहा है। पौष अमावस्या के दिन आप प्रातःकाल से ही नदी में जाकर स्नान कर सकते हैं, या हमने बताया है कि घर में आप गंगा जल और हल्दी डालकर स्नान करें। साथ ही इसके बाद आप विधिवत भगवान का पूजन करें, जिस भी भगवान की आप आराधना करते हैं उनकी पूजा करें और आप इस दिन दान अवश्य करें। किसी भी गरीब व्यक्ति को दान करें, बच्चों को दान करें या किसी भी ज़रूरतमंद को दान करें। अन्न का दान कर सकते हैं, वस्त्र का दान कर सकते हैं, सोना चांदी गाय दान भी कर सकते हैं। तो आप जैसी आपकी स्वेच्छा हो उस हिसाब से आप दान कर सकते हैं। इस दिन बताया जाता है कि पितरों की पूजा भी की जाती है। पौष अमावस्या के दिन स्नान और दान के बाद पितरों का स्मरण करें, पितरों का तर्पण करें। उनके लिए तर्पण, पिंडदान, श्राद्ध आदि भी करवा सकते हैं। आज के दिन पितरों को तृप्त करने के लिए ये सब किया जाता है ताकि पितृ खुश हो जाएं और आपके घर में सुख शांति एवं समृद्धि बनी रहे, आपको अच्छा आशीर्वाद दे सकें। ऐसा करने से पितृदोष भी मुक्ति मिलती है। आपके घर में अगर किसी को पितृदोष लगा हुआ है तो वो भी यह उपाय कर सकते हैं। पितरों के लिए श्राद्ध कर्म के लिए आपको सुबह ग्यारह बजकर तीस मिनट से लेकर दोपहर दो बजकर तीस मिनट तक का समय उत्तम रहेगा। तो इस बीच में आप अपने पितरों का श्राद्ध कर्म भी करवा सकते हैं। अमावस्या के दिन आप पीपल के वृक्ष की पूजा अवश्य करें। पीपल के वृक्ष के नीचे एक सरसों के तेल का दीपक अवश्य जलाएं और काले तिल जल में मिलाकर पीपल के वृक्ष की जड़ में जरूर समर्पित करें। पीपल के वृक्ष की परिक्रमा सुबह के समय अवश्य करें, जिससे आपके पितृ भी तृप्त रहेंगे और भगवान तैंतीस कोटि देवी देवताओं का आशीर्वाद भी आप पर बना रहेगा। अमावस्या के दिन आप दान दक्षिणा अवश्य करें। यदि संभव ना हो पाए तो आप अकेला शिवलिंग पर आप एक लोटा जल, बेलपत्र, काला तिल और धतूरा साथ ही अक्षत जरूर समर्पित करें। ऐसा करने से भगवान शिव आप पर प्रसन्न होंगे और आपके सभी कार्य संपन्न होंगे। आपके घर में धन धान्य की कोई कमी नहीं रहेगी। भोलेनाथ पर काला तिल जरूर समर्पित करें। अमावस्या के दिन आप अपने पितरों के तर्पण के साथ साथ भगवान शिव की आराधना भी करें। तो दर्शकों, आप और भी उपाय जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल से जुड़िएगा। श्री शिवाय नमस्ते।